हेलो स्टूडेंट अब हम करने जा रहे हैं पाइतोगोरस थेयरम या इसको अबदायन थेयरम भी बोलते हैं इसमें क्या गिवन होगा अगर किसी ट्रैंगल में एक एंगल 90 डिगरी है मिन ए बी सी ट्रैंगल में बी 90 डिगरी है तो उसकी सामने भी साइड यानि हाइपरदैन तो क्या करेंगे अब जब्सक्राइब अब अपने थिम्लेयर्टी यादी इसको प्रूव करेंगे दो ट्रैंगल लेंगे पहले ए दी बी एंड एबी सी ठीक है एडी बी एंड एबी सी दोनों में देखर 90 डिगरी क्या है एंगल एडी वी इस इकवल टू एंगल एबी सी यह क्या है A-90, ठीक है एड़ानों में एंगल A common आ रहा है I mean angle B-A-D B-A-D is equal to angle C-A-D यह दोनों में एंगल क्या है common तो बाइ एंगल एंगल क्रेटेरिया से यह दोनों ट्रैंगल आपस में क्या होएंगे सिमिलर अगर यह दोनों ट्रैंगल सिमिलर हैं तो इनकी साइड करेश्यों आपस में इक्कोल होता है अब देखो क्रोस मल्टिप्लाई करो अब इंटो अब का स्केट इस इकल टू अब अपने ट्रैंगल लेंगे अब्री लिया अपने बीडिशी यानि एंगल नाटी बीच में आना चीए इन ट्रैंगल कि बीच में एंड सेम एंगल आशे से दोनों में वही एंगल बीडिशी इजिऑ टू एंगल एंगल क्वीच क्या है 90 and दोनों में जो एंगल common आ रहा है देखो C common आ रहा है दोनों में तो एंगल BCD is equal to angle ACB each common so angle angle criteria से ये दोनों प्रेंगल भी आपस में क्या होंगे similar अगर similar होते हैं तो आपको पता है इनका ratio क्या होता है equal then अब equal करेंगे तो क्या आएगा देखो CD upon BC CD upon BC is equal to BC upon AC अब देखो cross multiply करेंगे तो BC into BC BC scale is going to AC multiply CD अब BC का scale भी आगया and AB का scale भी आगया अब according to question क्या करेंगे थियोरम में इनको add कर देंगे by adding equation 1 and 2 यानि AB कर square plus BC कर square is equal to AB क्या थी AD multiply AC plus AC multiply CD इन में common क्या आ रहा है देखो AC common आ रहा है then AD plus CD AD plus CD AD plus CD क्या हो जाता है AC AC multiply AC it means AC का square so AC scale क्या हो गया AB square plus BC scale thank you